आशिश केलकर सामें सार जुन्हें पिसीजन इवेस्टमेंट से आशिश जी नमस्कार सबसे बहले तो इनिफ्टी पे अप्रोच बताएं आथ ने स्ट्रॉंगली मोमेंटम ग्याधर नहीं किया ये भी नहीं भूलना चाहिए कि फेड पॉलिसी बैठाक अगले हफते मेन हाइ बेंशन करना चाहूंगा नीचे की तरफ 8200 और उपर की तरफ 8300 ये दो लेवल्स के बीच में मैं मानता हूं कि निफ्टी उसलेट होता हुआ नजर आएगा वॉलाटिलिटी जारी रहेगी तो कोई भी साइड में पॉजिशन सम लेते हैं तो स्टॉप अगर हम निकलते हैं तो बाइन पॉजिशन में खड़ा रहना चाहिए उस वक्त स्टॉप लगाना चाहिए हमें 880 का और नीचे की तरफ अगर हम 8200 का लेवल तोड़ते हैं तो 820 का स्टॉप लगा की नीचे 7990 का लक्ष आसिल करते हो इन देख पाई हैं आशीर जी आईटी स्टॉक्स आईटी परफॉर्म कर रहा है इनफॉसिस जहां पर सबसे आदा गीन दिखा रहा है आज इंडिक्स में क्या करें आईटी स्टॉक्स आईटी स्टॉक के बारे में बात करते हैं तो मैं फिलाल जो मेजर प्लेयर से उनसे थोड़ा मेरा फोकस शिफ्ट करूंगा जो छोटे मजोले शेर से जैसा कि आपने इकनम सही फर्माया ट्राइजिन टेखनोलोजी अगर आपको याद होगा तो हम जब करिबन दो या तीन आउन इंवेस्टमेंट दे सकता है तिलाल यह जो स्टॉक है मैं मानता हूं कि इसमें पोटेंशल है करीबन 125 तक जाने का तो जिनका यह पोजिशन जिनने यह स्टॉक में पोजिशन लिए है नहीं भी पोजिशन बना सकते है लेकिन स्टॉप लास ठोड़ा डिप डिप यह से भी स्टॉक्स तेज हैं आपके रडार पर है कोई स्टॉक अभी इन तीनों में से कोई अगर एक स्टॉक करना है तो इन इती लिमिटेड एक बहुत अच्छे पॉल के बाद जो की करीबन 107 से लिए स्टॉक नीचा था 71 के लेवल पे उसके बाद एक उचला है और तो मैं मनता हूं कि स्टॉक पर फूकस करना चाहिए अगर यह स्टॉक जिसके पास नहीं है तो उसने 78.5 के उपर यह स्टॉक निकलता है तो ब्रेक आउट माना जाएगा वापे खरीदारी करने के सला होगी 76 का स्टॉक लोस लगाए और 85 का अलग स्टाट के उपर ।